Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात कर रहे हैं हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनैकल और Frontier IAS पर। आज की तारीख है 21 दिसंबर 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि एयरबीएनबी ने किस राज्य सरकार के पर्यटन विभाग के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? करेक्ट आंसर था गोवा। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि किस देश ने तंबाकू धूम्रपान को पूरी तरह से समाप्त करने के लिए कानून पारित किया है? करेक्ट आंसर था न्यूजीलैंड। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीकी अमेरिकी क्लाउडिन गे को किस विश्वविद्यालय का अध्यक्ष चुना गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है हार्वर्ड विश्वविद्यालय। डिटेल्स देख लो। तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने घोषणा की कि क्लाउडिन गे इसके अगले अध्यक्ष होंगे। गे जो वर्तमान में हार्वर्ड के कला और विज्ञान संकाय की डीन है, स्कूल की पहली अश्वेत नेता और दूसरी महिला होंगी जब वह अगले साल कार्यभार संभालेंगी। हैतियन अप्रवासियों की बेटी गे 1 जुलाई 2023 को विश्वविद्यालय के तीसवें अध्यक्ष के रूप में कार्य संभालेंगी। यहाँ उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोमेडिकल रिसर्च के लिए राष्ट्रीय पशु संसाधन सुविधा का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? करेक्ट आंसर है हैदराबाद। डिटेल्स देख लो। तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने हैदराबाद में जीनोम वैली में ICMR NARFBR that is National Animal Resource Facility for Biomedical Research का उद्घाटन किया। एनएआरएफबीआर अनुसंधान में प्रयोगशाला जानवरों की नैतिक देखभाल, उपयोग और कल्याण के लिए समर्पित एक प्रमुख केंद्र है। कई नई दवाओं, टीकों और निदान के साथ-साथ गुणवत्ता आश्वासन जांच के लिए पूर्व नैदानिक परीक्षण प्रक्रियाओं का विकास करेगा। बात करें यहाँ पर तेलंगाना की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Nagarjuna Sagar dam Krishna, Srisailam dam Krishna, Nizam Sagar dam Manjira, Shri Ramasagar Godavari. Wild life sanctuaries में आता है Pocharam wild life sanctuary, Kinnerasani wild life sanctuary, Manjira sanctuary, Pakhal wild life sanctuary और इटू नगरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद, गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन, सीएम है के चंद्रशेखर राव।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के लियो वराडकर को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? करेक्ट आंसर है आयरलैंड। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय मूल के लियो वराडकर देश की मध्य मार्गी गठबंधन सरकार द्वारा किए गए नौकरी साझाकरण सौदे के हिस्से के रूप में आयरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए वापस आ गए हैं। भले ही वह अपने दूसरे कार्यकाल में हैं, वे आयरलैंड के सबसे युवा नेताओं में से एक हैं। वराडकर की फाइन गेल और वर्तमान प्रधानमंत्री माइकल मार्टिन की फियाना फेल पार्टी ने 2020 के चुनावों के बाद आयरलैंड के ग्रीन्स के साथ साझेदारी के हिस्से के रूप में घूर्णी प्रीमियरशिप यानी रोटेशनल प्रीमियरशिप के लिए सहमति व्यक्त की। उनकी नियुक्ति की पुष्टि तब हुई जब उन्हें आयरलैंड के राज्य प्रमुख राष्ट्रपति माइकल डी हिगिन्स से कार्यालय की मोहर मिली। यहाँ उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। बात करें आयरलैंड की तो इसकी कैपिटल है ड्यूबलिन, करेंसी है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गृह प्रवेश कार्यक्रम किस शहर में शुरू किया गया है? करेक्ट आंसर है अगरतला। डिटेल्स देख लो। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगभग दो लाख प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी और ग्रामीण योजना लाभार्थियों के लिए अगरतला में गृह प्रवेश कार्यक्रम शुरू किया। प्रधानमंत्री मशरूम विकास केंद्र में एक स्पॉन प्रयोगशाला का उद्घाटन करेंगे और मेघालय में एक एकीकृत मधुमक्खी पालन विकास केंद्र का भी उद्घाटन करेंगे। इसके अलावा मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा और असम में 21 हिंदी पुस्तकालय भी होंगे। सड़क संपर्क में सुधार पर ध्यान देने के साथ प्रधानमंत्री अगरतला बाईपास, खैरपुर अमतली एन एच जीरो एट को चौड़ा करने के लिए एक परियोजना का उद्घाटन करेंगे, जो अगरतला शहर में यातायात की भीड़ को कम करने में मदद करेगा। बात कर रहे हैं यहाँ पर त्रिपुरा की, तो इसकी कैपिटल है अगरतला, गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य, सीएम है मानिक साहा। इसके नेशनल पार्क्स में आता है क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क और राजबरी नेशनल पार्क। नेक्स्ट देखो, मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर है सरगम कौशल। डिटेल्स देख लो। तो मिसेज वर्ल्ड ब्यूटी पेजेंट की विजेता भारत के सरगम कौशल को चुना गया है। सौंदर्य प्रतियोगिता की पिछली विजेता संयुक्त राज्य अमेरिका की श्रीमती शाइलिन फोर्ड ने कौशल को ताज पहनाया। 2001 में अदिति गोवित्रीकर द्वारा मिसेज वर्ल्ड जीतने के बाद वह प्रतिष्ठित खिताब जीतने वाली दूसरी भारतीय हैं। जम्मू और कश्मीर में जन्मी ब्यूटी क्वीन पहले विजाग में एक शिक्षिका के रूप में काम करती थी। उनके पति इंडियन नेवी में काम करते हैं। यहाँ उन्हें तस्वीर में देख लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा विश्व कप 2022 में गोल्डन बॉल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर है लियोनेल मेसी। डिटेल्स देख लो। तो लियोनेल मेसी को फीफा विश्व कप 2022 में गोल्डन बॉल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 2022 विश्व कप अर्जेंटीना की तीसरी और 1986 के बाद पहली जीत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के नेशनल साइंस फाउंडेशन की एक रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक वैज्ञानिक प्रकाशनों में भारत की स्थिति क्या है? करेक्ट आंसर है तीसरा। डिटेल्स देख लो। तो अमेरिका के नेशनल साइंस फाउंडेशन की एक रिपोर्ट के अनुसार केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह ने खुलासा किया है कि भारत वैश्विक वैज्ञानिक प्रकाशनों और विद्वानों के उत्पादन में सातवें से तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। सालाना उत्पादित पीएचडी की संख्या में भी भारत विश्व स्तर पर तीसरे स्थान पर है। इसी तरह की वृद्धि की प्रवृत्ति में भारत पेटेंट कार्यालय द्वारा भारतीय वैज्ञानिकों को दिए गए पेटेंट की संख्या पिछले चार वर्षों में दुगनी से अधिक हो गई है। भारत का विद्वानों का उत्पादन 2010 में 60,555 पेपर से बढ़कर 2020 में 1,49,213 पेपर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा मुक्ति दिवस यानी गोवा लिबरेशन डे कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है 19 दिसंबर। डिटेल्स देख लो। तो 1961 में पुर्तगाली शासन से राज्य की मुक्ति के उपलक्ष्य में 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। ऑपरेशन विजय के हिस्से के रूप में भारतीय सशस्त्र बलों ने देश से यूरोपीय शासन को मिटाने के लिए स्थानीय प्रतिरोध आंदोलनों की मदद से सशस्त्र बलों ट्राइफेक्टा का इस्तेमाल किया। 15 अगस्त 1947 को गोवा लगभग 450 वर्षों तक पुर्तगाली शासन के अधीन रहा, जब भारत को स्वतंत्रता मिली। नेक्स्ट देखो, फीफा विश्व कप 2022 किस टीम ने जीता? I am hoping इसका आंसर सबको पहले ही पता होगा। करेक्ट आंसर है अर्जेंटीना। डिटेल्स देख लो। तो अर्जेंटीना ने फीफा विश्व कप 2022 जीता और दोहा के लुसियाल स्टेडियम में एक लुभावने फाइनल में तीन तीन से ड्रॉ के बाद पेनल्टी पर फ्रांस को चार दो से हराया। अर्जेंटीना ने 36 साल बाद तीसरा विश्व कप जीता। खेल दो घंटे से अधिक समय तक जारी रहा क्योंकि अर्जेंटीना और फ्रांस ने शानदार ड्रॉ खेला। अतिरिक्त समय शुरू होने पर 90 मिनट के बाद स्कोर दो दो था। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए। बात करें अर्जेंटीना की तो इसकी कैपिटल है ब्यूनस आयर्स, करेंसी है अर्जेंटीने पेसो। लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन के लिए।
अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस यानी इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है 18 दिसंबर। डिटेल्स देख लो। तो दुनिया भर में प्रवासियों की सामाजिक और आर्थिक स्थितियों पर ध्यान आकर्षित करने के लिए 18 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। 2020 में 281 मिलियन से अधिक व्यक्ति विदेशी प्रवासी थे। 2021 के अंत तक 59 मिलियन से अधिक घरेलू विस्थापित हुए। पिछले पाँच दशकों में विदेशी प्रवासियों की अपेक्षित संख्या में वृद्धि हुई है। यह दिन सभी प्रवासियों के स्वास्थ्य, सुरक्षा और कल्याण का सम्मान करने के लिए अलग रखा गया है। दिसंबर 2018 में अंतर सरकारी सम्मेलन के दौरान सुरक्षित, व्यवस्थित और नियमित प्रवासन के लिए ग्लोबल कॉम्पैक्ट को अपनाने का निर्णय लिया गया था। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो अफ्रीकन अमेरिकन क्लाउडिन गे को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का प्रेसिडेंट चुना गया है। National animal resource facility for biomedical research का इनॉग्रेशन किया गया हैदराबाद में। Indian origin Leo Varadkar prime minister बने हैं आयरलैंड के। गृह प्रवेश प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है अगरतला में। मिसेस वर्ल्ड 2022 बनी है Sargam Kaushal. FIFA world cup 2022 में गोल्डन बॉल अवार्ड से लियोनेल मेसी को सम्मानित किया गया है। अमेरिका की नेशनल साइंस फाउंडेशन की रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबल साइंटिफिक पब्लिकेशन में इंडिया की पोजीशन है थर्ड। गोवा लिबरेशन डे 19 दिसंबर को मनाया जाता है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 जीता अर्जेंटीना ने और इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे 18 दिसंबर को मनाया जाता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, ब्रिस्बेन 2032 ओलंपिक और पैरालंपिक खेलों का पहला सीईओ किसे नामित किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, 2022 के world wide cost of living index के अनुसार कौन सा शहर दुनिया का सबसे महँगा शहर है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see in my next session.